नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज यहाँ पे मैं डिस्कस करूंगा एक FINANCE कंपनी के बारे में। देखिए FINANCE मतलब क्या है आप सभी जानते हैं। FINANCE मतलब जितने सारे, अ, एनबीएफसी है, अ, जितने सारे non banking finance, sorry N में लिखना भूल गया, हाँ माफ़ी चाहता हूँ, एनबीएफसी है तो नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज है, तो वो जो लोन प्रोवाइड करते हैं, जो FINANCE के ऊपर काम करते हैं, तो उसी को FINANCE कंपनी कहा जाता है। तो उसी से जुड़े हुए कंपनीज के बारे में बात करूंगा। तो फाइनेंशियल कंपनीज में जितने सारे लीडर्स प्लेयर मतलब प्लेयर्स है, उनमें से आप सभी जानते हैं बजाज FINANCE, बजाज फिनसर्व, साथ ही साथ एसबीआई कार्ड। तो इस सारे के सारे कंपनीज दिग्गज लीडर कंपनीज है, एक ब्लू चिप टाइप कंपनीज है। तो उसी से टक्कर मतलब उसी सेक्टर को टक्कर लेने वाला एक और एक कंपनी है जो महिंद्रा एंड महिंद्रा ग्रुप के कंपनी है, जिसका नाम आपने गेस कर ही चुके होंगे, महिंद्रा mahindra FINANCE। तो मैं आज महिंद्रा mahindra FINANCE के बारे में बात करूंगा, क्योंकि बहुत सारे दोस्तों ने कमेंट किया था सर इसके ऊपर एक वीडियो बना के दीजिएगा, और बहुत सारे दोस्तों को कमेंट से पहले भी मैं, अ, खुद, अ, मतलब रेडी था इस कंपनी को वीडियो बनाने के लिए, क्योंकि मैं फाइनेंशियल रिजल्ट के वेट कर रहा था, क्योंकि फाइनेंशियल रिजल्ट आने के बाद ही इस कंपनी के ऊपर डिस्कस करूंगा। क्योंकि पहले जो रिपोर्ट था और आज का जो रिपोर्ट है दोनों में कितना अंतर है मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखना, और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आपको daily basis stock market information update इसी चैनल के माध्यम से मिलता रहेंगे। तो चलो देख लेते हैं आज के स्टॉक के बारे में। तो सबसे पहले बता दूं, FINANCE जो कंपनीज है, जितने सारे FINANCE कंपनी है, इनमें सबसे बड़ा प्रॉब्लम्स क्या है आप जानते हैं। देखिए FINANCE इंडस्ट्रीज में जो बड़े प्लेयर्स हैं, जो बड़े प्लेयर्स हैं वो हमेशा छोटे प्लेयर्स जो स्मॉल FINANCE कंपनी है उससे ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा प्रेशर मतलब हमेशा रहते हैं। क्योंकि बड़े FINANCE कंपनी क्या करते हैं, वो बड़े प्रोजेक्ट को भी कैप्चर करते हैं और स्मॉल प्रोजेक्ट को भी कैप्चर करते हैं, जिसके कारण ये सारे स्मॉल FINANCE कंपनी, छोटे कंपनी बहुत बड़ा दिक्कत में पड़ते हैं। तो उसी से जुड़े हुए इस कंपनी है, इसका नाम है महिंद्रा एंड mahindra FINANCE। तो महिंद्रा एंड mahindra FINANCE जो है वो कोई मतलब ऐसे मत समझ लेना कोई छोटा मोटा कंपनी है, छोटा तो है, बड़े कंपनी से कंपैरिजन करें तो बहुत छोटा है। 23,900 करोड़ का मार्केट कैप है, अराउंड आप 24,000 करोड़ बोल सकते हैं। तो एक लार्ज कैप कंपनी जरूर है, मगर इस कंपनी का कंपटीटर के हिसाब से बात करूं तो कंपनी का रैंकिंग देख लीजिए, 8 नंबर रैंकिंग में इसका नाम आते हैं। तो उससे पहले कितने बड़े-बड़े दिग्गज दिग्गज कंपनी है।
तो यहाँ पे सोचने वाला बात है कि इस कंपनी किस तरीके से खुद को सस्टेन कर पाएंगे। तो चलो मैं उसी के बारे में डिस्कस कर लेता हूँ। तो इस बार कंपनी ने किस तरीके से रिजल्ट किया वो सबसे पहले डिस्कस करूंगा। तो देखिए रिजल्ट दिखना क्यों इंपॉर्टेंस है, क्योंकि देखिए आप अगर घर चलाते हैं, आपका घर का पूरा खर्चा उठाते हैं, तो आप जानते होंगे कि हर मंथ का खर्चा कितना हो रहा है और हर मंथ में आप इनकम कितना कर रहे हैं और उनमें से आप कितना पैसा बचा पा रहे हैं और कितने पैसा आप इन्वेस्ट कर रहे हैं। वो हर कोई हर कुछ कैलकुलेशन आपको खुद करना पड़ता है। तो उसके बाद आपको नेट फॉल देखने को मिलेगा। सेम टू सेम कंपनीज का भी डेटा आप नहीं देखेंगे तो उस कंपनी के ऊपर निवेश कहाँ से करेंगे? तो वो तो सोचिए। आप कहेंगे सर मैं तो घर का खर्चा नहीं चलाता हूँ, मैं तो एक स्टूडेंट हूँ, मैं तो एक मतलब हाल ही में जॉब ज्वाइन किया हूँ, मेरे घर में घर चलाने के लिए बहुत सारे लोग हैं। देखिए एट फ्यूचर के लिए ही तो आप स्टॉक मार्केट में आए हैं। एट फ्यूचर के आपका अ, मतलब पैसा बने, आपका पैसा मल्टी बैगर बने, आपका पैसा एक सेफेस्ट जोन में इंक्रीज हो, तो यही तो चाहते हैं। तो इसके लिए आपको भी तो थोड़ा सा मेहनत करना पड़ेगा। तो मैं इसीलिए बता रहा था कि कंपनीज के ऊपर डिटेल्स देख जरूर देखिए, जितने सारे वीडियोस आते हैं मेरे वो वीडियोस को जरूर देखिए। और मेक श्योर अभी तक आपने लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा अगर मेरे वीडियो आपको अच्छा लगता है तो। तो देखिए टोटल इनकम के पहले, पहले बारे में बात, बात करूंगा। तो टोटल इनकम मतलब कंपनी ने किस तरीके से इनकम किया, इसमें कहाँ कहाँ पे कंपनी के इनकम हुआ आप देख सकते हैं। इंटरेस्ट इनकम सबसे बड़ा इनकम इंटरेस्ट इनकम, क्योंकि देखिए कंपनी एक एनबीएफसी है, उसको लोन बांटना ही उसका काम है। तो लोन जितना बांटे हैं तो उसके हिसाब से इनकम तो होगा ही। तो टोटल इनकम के बारे में बात करूँ तो टू मतलब टोटल इंटरेस्ट देखिए 2500 पिछले बार था 2400, पिछले सालों में था 2400। इसका मतलब इंटरेस्ट इनकम से कंपनी का इनकम ग्रोथ हुआ। तो टोटल इनकम के बारे में बात करूँ तो आप देख सकते हैं 2600 पिछले बार था 2498, पिछले साल में था 2522। इसका मतलब इनकम में ऑब्वियसली इंक्रीज हुआ, पिछले बारों से भी हुआ, पिछले क्वार्टर से भी हुआ। अभी देखना है सिर्फ इनकम होना ही काफ़ी नहीं है कोई भी कंपनीज के लिए। आ, इसका एग्जांपल मैं फिर से आपको देना चाहूँगा। आप मान के चलिए per month 30,000 per month आप कमाते हैं पैसा, तो आप बहुत सारे लोग देखकर खुश भी हो जाएंगे। जो लोग 15,000 कमाते हैं उसको लगता है 30,000 बहुत अच्छा होता है। देखिए आपका इनकम जितना है आपका खर्चा उतना है। जो 30 लैक्स कमाते हैं उसका भी खर्चा उतना ही है, जो 30 लैक्स भी कमाते हैं उसका भी खर्चा उसी तरीके से है। आपको ये देखना है आप उस पैसे से कितना पैसा बचा सकते हैं, उस पैसे से कितना पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो उसी के लिए कंपनीज का एक्सपेंस भी देखना चाहिए। तो टोटल एक्सपेंडिचर के बारे में बात करूँ तो देखिए एक्सपेंस भी कंपनी ने कम किया पिछले बारों की तुलना से, पिछले सालों के तुलना से भी कंपनी ने एक्सपेंस ज़्यादा कर दिया, क्योंकि पिछले सालों में फोर्टी करोड़ के आसपास बोल सकते हैं और इस बार one thousand nine hundred forty five crore के आसपास बोल सकते हैं। तो दोनों में ही बड़ा अंतर देखने को मिला। तो यहाँ पे जो चीज़ यहाँ पे सामने आपको देखने को मिला वो बहुत बड़ा चेंजिंग है। तो अभी आपको देखना है कंपनीज का टोटल प्रॉफिट एंड लॉस। तो टोटल प्रॉफिट एंड लॉस के बारे में बात करूँ तो आप देखेंगे तो कंपनी का profit and loss for the period, मतलब टैक्सेस पे करने के बाद कंपनी के हाथ में जो प्रॉफिट आया कितना, 448 करोड़। चलो ठीक है, पिछले बार कितना था 222 करोड़। इसका मतलब quarter of quarter, quarter of sorry मैं यहाँ पे लिखना चाहता हूँ क्यू ऑफ क्यू, मतलब क्वार्टर ऑफ क्वार्टर में कंपनी ने दो गुना टू एक्स प्रॉफिट जंप किया। अच्छी बात है, कोई भी क्वार्टर को बीट किया अच्छी बात है, मगर साल भर में कंपनी को बीट करना चाहिए था, उसको बीट नहीं कर पाया। तो कंपनी का जो हालत अभी है, अब देखा जाए तो कंपनी टू एक्स लॉस, मतलब प्रॉफिट लॉस नहीं कहूँगा, प्रॉफिट डाउन कर चुके हैं। तो टू एक्स प्रॉफिट डाउन होना ये भी कंपनीज के लिए बहुत बड़ा खतरा जरूर कहूँगा, क्योंकि कोई भी कंपनीज के ऊपर प्रॉफिट मार्जिन बढ़े ना बढ़े, कंपनीज का year of year basis beat हमेशा करना चाहिए था। पिछले सालों में मान के चलिए, आपने मान के चलिए तीस हज़ार रुपये का मान, मतलब आप इनकम करते थे, अगर आप इस साल में आपका पंद्रह हज़ार हो गया तो आपका कितना बड़ा तकलीफ होगा सोचिए, कितना बड़ा आपका मतलब प्रेशर रहेगा आपके ऊपर। तो तीस हज़ार से हमेशा लोग एक्सपेक्ट करते हैं ज़्यादा होना, कभी भी वो एक्सपेक्ट नहीं करते हैं वो कम हो जाएगा। तो यही चीज़ आपको एस्टीमेट के हिसाब से देखना चाहिए। तो एस्टीमेट के हिसाब से देखना देखेंगे तो कंपनीज का जो अर्निंग है, मतलब कंपनी की जो प्रॉफिट है वो डाउन हो चुके हैं। यही एक कारण है स्टॉक के ऊपर गिरावट के पीछे लॉजिक। तो अभी कंपनीज के ऊपर क्या करना चाहिए, क्या कंपनीज के ऊपर रहना चाहिए, क्या कंपनीज से निकल जाना चाहिए? तो देखिए, कुछ भी डिसीजन लेने से पहले पहले खुद के एक बार आप, आप खुद के बारे में सोचिए कि आप कितना रिसर्च किया है उस कंपनीज के ऊपर। क्या आपका जो रिसर्च है वो सही है? क्या आपका रिसर्च कहता है कि कंपनी के ऊपर फ्यूचर में कुछ होगा? तो तब उस कंपनी के ऊपर डिसीजन लेना। देखिए, बाय एंड सेल का रिकमेंडेशन मैं आपको कर नहीं सकता, तो मैं आपको हमेशा कंपनीज का डिटेल्स दिखाता हूँ, तो उस डिटेल्स से आपको खुद पता चलेगा कि कंपनीज के फ्यूचर में कौन सा दिशा में जा सकते हैं। तो कंपनीज का जो FINANCE का बिजनेस है, कंपनी कौन सा FINANCE के ऊपर काम करता है आप देख सकते हैं। व्हीकल्स के ऊपर, यहाँ पे देखिए tractors, car, commercial vehicles, construction के ऊपर कंपनी टोटली FINANCE करते हैं। तो कंपनी एक एनबीएफसी, प्राइमरीली कंपनी एक एनबीएफसी है, तो मैं पहले आपको बता चुका हूँ। तो कंपनी का जो परफॉर्मेंस है उसके बारे में बात करूँ तो कंपनी का कर्जा 4.27 का परसेंट का डेप्थ है। तो कंपनी का इनकम 1100 करोड़ के आसपास है। कंपनी का हाथ में कैश नेगेटिव है। कंपनी का इनकम ग्रोथ मतलब सेल्स ग्रोथ बहुत कम है, प्रॉफिट ग्रोथ बहुत शानदार है। तो कंपनी का नेट प्रॉफिट के बारे में बात करूँ तो कंपनी हर साल में कंपनी का खुद का प्रॉफिट रेशियोज मेंटेन कर रहा है। आप कहेंगे सर क्वार्टर में तो कम हुआ, देखिए चार क्वार्टर होता है, मान के चलिए एक क्वार्टर में कम हुआ तो क्या हुआ, बाकी तो तीन क्वार्टर है। मान के चलिए दो क्वार्टर में कम हुआ तो क्या हुआ, बाकी तो दो क्वार्टर है। तो सारे चार क्वार्टर को मिलकर टोटल प्रॉफिट आते हैं साल भर का। तो साल भर का परफॉर्मेंस कंपनी ने अच्छा खासा यहाँ पे दिखाना स्टार्ट किया और अच्छा खासा एक मेंटेन भी कर रहा है। आप कहेंगे सर यहाँ पे तो रिटर्न के रेशियोज में कंपनी नेगेटिव रिटर्न दिया। देखिए फाइनेंस इंडस्ट्रीज में पहले ही बता चुका हूँ, जब जो स्मॉल टाइप फाइनेंस कंपनी है, वो जो बिग टाइप फाइनेंस कंपनी है, बड़े फाइनेंस कंपनी है, वो हमेशा इस तरीके से कंपनीज के ऊपर प्रेशर में रखते हैं, प्रेशर देते रहते हैं, क्योंकि वो हर सेक्टर को कैप्चर करना चाहते हैं। तो यही एक कारण है इस तरीके से कंपनी को प्रेशर देखने को मिला। तो इन्वेस्टर के बारे में बात करूँ तो देखिए प्रमोटर के बाद F I S, D I S हर कोई किसी के पास इन्वेस्ट है, पब्लिक के पास कम है। इसका मतलब इस कंपनी में कुछ ना कुछ तो पॉजिटिविटी है, इसलिए इंस्टीट्यूशन ज़्यादा निवेश करके रखे हैं। तो ये बात भी सोचने वाला है। तो कंपनीज के चार्ट पैटर्न के बारे में बात करूँ तो लॉन्ग टर्म चार्ट पैटर्न देखेंगे तो कंपनी जब से स्टार्ट हुआ, सॉरी कंपनी जब से स्टार्ट हुआ तब इसका प्राइस रेंज करीबन ट्वेंटी फोर रुपीज़ है, ये एडजस्टमेंट प्राइस है। उसके बाद देखिए कंपनी लगातार लगातार ग्रोथ किया और हाई किया करीबन करीबन तीन सौ चालीस रुपीज़ के आसपास। और कोविड के सिचुएशन में लगातार गिरावट देखने को मिला। अभी फिलहाल कंपनी का प्राइस टू हंड्रेड थर्टी रुपीज़ के आसपास चला है। तो मैं जरूर कहूँगा इस तरीके से कंपनीज के ऊपर स्टडी करना, लॉन्ग टर्म विजन के लिए जरूर सोचना। तो ये टोटल वीडियोस एजुकेशन पर्पस में था और मेरे वीडियो कैसे लगा जरूर कमेंट करना। इसी तरीके से वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी करना। मिलते हैं नेक्स्ट नया स्टॉक लेके, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए। Bye bye.